परिचय।
बच्चों, इस पाठ में आप मानव शरीर में रासायनिक समन्वय और एकीकरण के बारे में जानेंगे। क्या तुम्हें पता है कि हमारे आकार में कैसे वृद्धि होती है? वृद्धि एक बहुत जटिल प्रक्रम है, जिसमें अनेक हार्मोन्स की समन्वित क्रिया शामिल होती है। मुख्य रूप से वृद्धि हार्मोन्स शरीर की वृद्धि के प्रेरण के लिए जिम्मेदार होते हैं, जो पीयूष ग्रंथि द्वारा मुक्त किए जाते हैं। वृद्धि हार्मोन प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट के उपापचय पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालते हैं। वृद्धि हार्मोन का उत्पादन तनाव, व्यायाम, पोषण, निद्रा आदि जैसे अनेक कारकों पर निर्भर करता है। शरीर के भीतर कई और हार्मोन भी स्रावित किए जाते हैं जो विशिष्ट कार्य करते हैं, जैसे कि थायराइड ग्रंथि से स्रावित होने वाला कैल्सिटोनिन हार्मोन रुधिर में कैल्शियम स्तर को नियंत्रित करता है। तो आइए इस पूरे मॉड्यूल में हम रासायनिक समन्वय और एकीकरण के बारे में जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। अंतःस्रावी ग्रंथियों तथा हार्मोन्स का वर्णन करना, मानव अंतःस्रावी तंत्र की व्याख्या करना, हृदय, वृक्क और जठर आंत्रीय पथ के हार्मोन की चर्चा करना, हार्मोन क्रिया की क्रियाविधि का वर्णन करना। अंतःस्रावी ग्रंथियाँ तथा हार्मोन। अंतःस्रावी ग्रंथियाँ नलिका विहीन होती हैं जो रुधिर प्रवाह में हार्मोन स्रावित करती हैं। इनमें पिनियल ग्रंथि, हाइपोथैलेमस, पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायरॉयड ग्रंथि, थाइमस, अधिवृक्क ग्रंथियाँ, अग्नाशय, मादा में अंडाशय और नर में वृषण शामिल हैं। हार्मोन रासायनिक पदार्थ हैं जो शरीर में संदेशवाहक अणुओं के रूप में कार्य करते हैं। मानव अंतःस्रावी तंत्र। मानव अंतःस्रावी तंत्र हार्मोन के कार्यों द्वारा शरीर की अनेक प्रक्रियाओं को बदल देता है। हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस मस्तिष्क के निचले केंद्रीय भाग में स्थित विशिष्ट कोशिकाओं का संग्रह है। हाइपोथैलेमस की तंत्रिका कोशिका पीयूष ग्रंथि से होने वाले हार्मोन के स्रावण को प्रेरित करने या रोकने वाले रसायनों को उत्पन्न करके पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करता है। हाइपोथैलेमस दो प्रकार के हार्मोन उत्पन्न करता है।
मोचक हार्मोन और निरोधी हार्मोन। उदाहरण के लिए हाइपोथैलेमस से निकलने वाला गोनाडोट्रोफिन मुक्तकारी हार्मोन गोनाडोट्रोफिन के स्राव को प्रेरित करता है, जबकि हाइपोथैलेमस से निकलने वाला सोमैटोस्टेटिन पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क के आधार के मध्य में हाइपोथैलेमस के नीचे स्थित होती है। पीयूष ग्रंथि में दो स्पष्ट भाग होते हैं, पश्च और अग्रपिंड। पश्च पीयूष ग्रंथि तंत्रिका ऊतकों की बनी होती है। यह हाइपोथैलेमस में बनने वाले दो हार्मोन ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन का संग्रह और स्राव करती है। ऑक्सीटोसिन बच्चे के जन्म के समय दूध के स्राव तथा गर्भाशयी चिकनी पेशियों के संकुचन को प्रेरित करता है। वैसोप्रेसिन का मुख्य कार्य मूत्र के साथ जल के ह्रास को कम करके शरीर के जल को सुरक्षित रखना है। यह एंटी डायूरेटिक हार्मोन भी कहलाता है। अग्र पीयूष ग्रंथि अंतःस्रावी कोशिकाओं की बनी होती है जो सीधे रुधिर में हार्मोन का उत्पादन और स्रावण करती हैं। अग्र पीयूष ग्रंथि वृद्धि hormone GH, prolactin PRL, thyroid प्रेरक hormone THH, adrenocorticotrophic hormone STH, luteinizing hormone HL और पुटिका प्रेरक हार्मोन एफएसएच, मेलानोसाइट प्रेरक हार्मोन एमएचएच स्रावित करती है। वृद्धि हार्मोन वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। यह समसूची विभाजन में वृद्धि करके कोशिकाओं के आकार और उनकी संख्या में वृद्धि करता है। प्रोलैक्टिन एकल श्रृंखला प्रोटीन हार्मोन है जो दुग्ध ग्रंथि की वृद्धि और दूध उत्पादन को नियमित करता है। थायराइड प्रेरक हार्मोन थायराइड हार्मोन उत्पन्न करने के लिए थायराइड ग्रंथि को प्रेरित करता है। एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन का मुख्य कार्य ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स नामक स्टेरॉयड हार्मोन के समूह को मुक्त करने के लिए एड्रीनल ग्रंथियों के विलकुट को प्रेरित करना है। एलएच और एफएसएच गोनाडोट्रोपिन कहलाते हैं क्योंकि यह जननांगों, नर में वृषणों और मादा में अंडाशयों को प्रेरित करते हैं। एलएच नर और मादा दोनों में जननांगों से लिंग स्टेरॉयड के स्राव को प्रेरित करता है। एफएसएच अंडाशयी पुटिकाओं के परिपक्वन को प्रेरित करता है और यह शुक्राणु के उत्पादन के लिए भी महत्वपूर्ण है। मेलानोसाइट प्रेरक हार्मोन मेलानोसाइट्स को सक्रिय करता है, जो मेलेनिन उत्पन्न करते हैं और त्वचा के रंग के लिए जिम्मेदार होता है।
पीनियल ग्रंथि। पीनियल ग्रंथि प्रमस्तिष्क गोलार्ध के बीच स्थित होती है। यह मेलेटोनिन उत्पन्न करती है, जो लैंगिक विकास और सोने जागने के चक्र को प्रेरित करता है। थायराइड ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि ग्रीवा में स्थित होती है, जिससे उत्पन्न होने वाले हार्मोन उपापचय, ऊष्मा उत्पादन और रुधिर में कैल्शियम स्तर को नियंत्रित करते हैं। थायराइड ग्रंथि तीन हार्मोन उत्पन्न करती है, thyroxine T4, triiodothyronine T3, calcitonin. T3 और T4 उपापचय और ऊष्मा उत्पादन को नियंत्रित करते हैं और कैल्सिटोनिन कैल्शियम के रुधिर स्तर को नियमित करने में सहायता करता है। थायराइड ग्रंथि में बड़ी गोलाकार संरचनाएँ होती हैं जो पुटिकाएँ कहलाती हैं। प्रत्येक पुटिका में थायरोग्लोबुलिन नामक जेल जैसा ग्लाइकोप्रोटीन युक्त केंद्रीय भाग होता है। T3 और T4 बनाने के लिए थायराइड को बड़ी मात्रा में आयोडीन की आवश्यकता होती है। आयोडीन की कमी के कारण थायराइड ग्रंथि की वृद्धि हो जाती है, जो अवथायरॉयडता या गलगंड कहलाती है। अतिरिक्त थायराइड क्रिया थायराइड अतिक्रियता के कारण वयस्कों में उपापचय में वृद्धि हो जाती है, जिससे अधिक पसीना निकलता है और अधिक भोजन ग्रहण करने के बावजूद वज़न घट जाता है। कैल्सिटोनिन रुधिर कैल्शियम स्तर को कम कर देता है, जिससे समस्थिति को बनाए रखने में मदद मिलती है। पैराथायरॉयड ग्रंथि। पैराथायरॉयड ग्रंथियाँ चार छोटी ऊतक ग्रंथिकाएँ होती हैं, जो थायराइड ग्रंथि की पश्च सतह पर उपस्थित होती हैं। वे पैराथायरॉयड हार्मोन नामक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन उत्पन्न करते हैं। पीटीएच रुधिर में कैल्शियम स्तर को नियंत्रित करने के लिए कैल्सिटोनिन के साथ कार्य करता है। यह रुधिर कैल्शियम स्तर में वृद्धि करता है, इसलिए जब रुधिर में कैल्शियम का स्तर नीचे गिर जाता है तो पीटीएच के स्राव को प्रेरित किया जाता है। थाइमस। थाइमस ग्रंथि छाती के ऊपरी भाग में रोस्थी के पीछे स्थित होती है। यह पिरामिड के आकार की और दो पालियों की बनी होती है, जो शरीर की मध्य रेखा को अलग करती है।
थाइमस ग्रंथि प्रतिरक्षा तंत्र का भाग बनाती है। यह थाइमोसिन हार्मोन स्रावित करती है, जो प्रतिरक्षा तंत्र को नियंत्रित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह टी लिम्फोसाइट्स की सहायता करता है। अधिवृक्क ग्रंथि। मनुष्यों में दो अधिवृक्क ग्रंथियाँ होती हैं, जो वृक्कों के अग्रभाग पर स्थित होती हैं। प्रत्येक ग्रंथि का बाहरी भाग अधिवृक्क वल्कुट होता है और अंतः भाग अधिवृक्क मध्यांश होता है। अधिवृक्क वल्कुट को तीन परतों में वर्गीकृत किया जा सकता है। जोना रेटिकुलरिस यानी आंतरिक परत, जोना फेसिक्युलेटा मध्य परत, जोना ग्लोमेरुलोसा बाहरी परत। अधिवृक्क वल्कुट की कोशिकाएँ दो मुख्य प्रकार के स्टेरॉयड हार्मोन ग्लूकोकॉर्टिकॉइड और मिनरलोकॉर्टिकॉइड स्रावित करती हैं। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड ग्लूकोज के रुधिर स्तर में वृद्धि करता है। शरीर का मुख्य ग्लूकोकॉर्टिकॉइड कॉर्टिसोल है, जो शरीर में अत्यधिक थकान होने पर स्रावित होता है और उस समय ग्लूकोज की अधिक मांग होती है क्योंकि इसका रुधिर स्तर उल्लेखनीय ढंग से गिर जाता है। कॉर्टिसोल पेशी प्रोटीन के विखंडन को बढ़ावा देता है और ग्लूकोनियोजेनेसिस नामक प्रक्रिया में ग्लूकोज संश्लेषण करने वाली यकृत कोशिकाओं से अमीनो अम्ल ग्रहण करने के लिए यकृत को प्रेरित करता है। मिनरलोकॉर्टिकॉइड बाह्य कोशिकीय तरल में पोटेशियम और सोडियम जैसे खनिज लवणों की सांद्रता को समायोजित करता है। एल्डोस्टेरॉन सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला मिनरलोकॉर्टिकॉइड है। यह वृक्क नेफ्रॉन की दूरस्थ नलिकाओं पर कार्य करके उन्हें सोडियम आयनों को पुनः अवशोषित और पोटेशियम आयनों को उत्सर्जित करने के लिए प्रेरित करता है। अधिवृक्क ग्रंथि का आंतरिक भाग अधिवृक्क मध्यांश वृक्काणुओं का बना होता है, जो एड्रेनलिन और नॉरएड्रेनलिन दो पदार्थ मुक्त करता है। जब अधिवृक्क मध्यांश हार्मोन स्रावित करता है तो वो रुधिर परिसंचरण और शरीर में थकान होने पर कार्बोहाइड्रेट के उपयोग को नियंत्रित करते हैं। उदाहरण के लिए, वे हृदय दर को बढ़ा देते हैं, धमनिकाओं और श्वसनिकाओं को फैला देते हैं।
अग्नाशय। अग्नाशय युक्त ग्रंथि जो अंतःस्रावी तथा बाह्यस्रावी दोनों रूप में कार्य करती है। लैंगरहैंस के द्वीप जो द्वीप भी कहलाते हैं, कोशिकाओं का समूह होते हैं जो पूरे अग्नाशय में बिखरी होती हैं। लैंगरहैंस के द्वीप अग्नाशयी रस उत्पन्न करते हैं जिसमें पाचक एंजाइम होते हैं और ये इंसुलिन तथा ग्लूकोगॉन हार्मोन भी उत्पन्न करते हैं जो रुधिर ग्लूकोज स्तर को नियंत्रित करते हैं। इंसुलिन एक प्रोटीन हार्मोन है जो ग्लूकोज का स्तर बढ़ने पर अग्नाशय द्वारा स्रावित होता है और यह रुधिर ग्लूकोज स्तर को कम कर देता है। असामान्य निम्न रुधिर शर्करा हाइपोग्लाइसीमिया का कारण है। इंसुलिन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य यकृत और पेशी कोशिकाओं में ग्लूकोज के अंतर्ग्रहण को प्रेरित करता है। ग्लूकोगॉन अमीनो अम्ल और ग्लिसरॉल अणुओं से ग्लूकोज के संश्लेषण को प्रेरित करके रुधिर ग्लूकोज स्तर में वृद्धि करता है। रुधिर ग्लूकोज स्तर में असामान्य वृद्धि हाइपरग्लाइसीमिया का कारण है। इंसुलिन का स्तर कम हो जाने से डायबिटीज़ मेलिटस बीमारी हो जाती है, जिससे रुधिर शर्करा स्तर में वृद्धि हो जाती है। वृषण। वृषण कोश में दो वृषण स्थित होते हैं। वृषण शुक्राणु उत्पन्न करते हैं। लेडिंग कोशिकाएँ टेस्टोस्टेरोन उत्पन्न करती हैं। टेस्टोस्टेरोन प्रोस्टेट ग्रंथि, शिश्न, यूरिथ्रा, अंडकोश, शुक्राशय, वृषण रज्जु आदि जैसे नर जनन अंगों के विकास, परिपक्वता और कार्य को नियंत्रित करता है। टेस्टोस्टेरोन के प्रभावों में भारी आवाज़, शरीर पर बालों का बढ़ना, जननांगों की परिपक्वता, यौन रुचि, प्रजनन, स्तंभन कार्य और आत्मविश्वास में वृद्धि आदि शामिल हैं। अंडाशय। अंडाशय श्रेणी में गर्भाशय के दोनों ओर स्थित होते हैं और एस्ट्रोजन एवं प्रोजेस्टेरोन उत्पन्न करते हैं। एस्ट्रोजन मुख्य रूप से मादा जनन अंगों के विकास के लिए जिम्मेदार होता है, जैसे कि स्तनन ग्रंथि का विकास। प्रोजेस्टेरोन गर्भावस्था बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह दुग्ध के निर्माण और स्राव को भी प्रेरित करता है।
हृदय, वृक्क और जठर आंत्रीय पथ के हार्मोन। एट्रियल नेट्रीयूरेटिक कारक एएनएफ एक हृदय हार्मोन है जो रुधिर आयतन और धमनीय रुधिर दाब को नियंत्रित करता है। वृक्क द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन लाल रुधिर कोशिकाओं के उत्पादन के लिए जिम्मेदार हैं। जठर आंत्रीय पथ द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले हार्मोन गैस्ट्रिन, सेक्रेटिन, कोलिसिस्टोकाइनिन, सीसीके और जठर अवरोधी पेप्टाइड जीआईपी हैं। गैस्ट्रिन अमाशय में बनता है जो भोजन पचाने के लिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उत्पन्न करता है। सेक्रेटिन बाइकार्बोनेट की प्रचुर मात्रा वाला पाचक रस मुक्त करने के लिए अग्नाशय को प्रेरित करता है। कोलिसिस्टोकाइनिन अग्नाशय और पित्ताशय से क्रमशः अग्नाशयी एंजाइम और पित्त रस के स्राव को प्रेरित करता है। जठर अवरोधी पेप्टाइड हार्मोन जठर स्राव को अवरुद्ध करता है। हार्मोन क्रिया की क्रियाविधि। हार्मोन शरीर के सभी अंगों में चक्कर लगाते हैं, लेकिन ये लक्ष्य कोशिका या लक्ष्य अंग कहलाने वाले केवल विशिष्ट ऊतक कोशिकाओं या अंगों को प्रभावित कर सकते हैं। एक हार्मोन से प्रतिक्रिया करने के लिए लक्ष्य कोशिका की जीव द्रव्य झिल्ली पर विशिष्ट प्रोटीन ग्राही उपस्थित होनी चाहिए। प्रोटीन ग्राही से हार्मोन का बंधन हार्मोन ग्राही सम्मिश्र बनाता है। हार्मोन ग्राही सम्मिश्र लक्ष्य अंग में जैव रासायनिक परिवर्तनों को प्रेरित करता है। हार्मोन को उनकी रासायनिक प्रकृति के आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है। पेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड और प्रोटीन हार्मोन में glucagon, oxytocin, anti diuretic hormone इत्यादि शामिल हैं। स्टेरॉयड हार्मोन में glucocorticoid, mineralocorticoid, testosterone, oestrogen, progesterone आदि शामिल हैं। आयोडोथायरोनिन में थायराइड हार्मोन शामिल हैं। अमीनो अम्ल के व्युत्पन्न, अमीनो अम्ल के व्युत्पन्नों के उदाहरण एड्रेनालिन, नॉर एड्रेनालिन आदि हैं। क्या आप जानते हैं? अनुसंधान से पता चलता है कि मादा में एस्ट्रोजन का उच्च स्तर स्तन, गर्भाशय और ग्रीवा के कैंसर का कारण हो सकता है। ऊष्मा शुक्राणु उत्पादन को कम कर सकती है। अधिक धूम्रपान करने और अल्कोहल ग्रहण करने से शुक्राणुओं की संख्या कम हो सकती है।
सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। अंतःस्रावी ग्रंथियाँ नलिका विहीन होती हैं जो रुधिर प्रवाह में हार्मोन स्रावित करती हैं। हार्मोन रासायनिक पदार्थ है जो शरीर में संदेशवाहक अणुओं के रूप में कार्य करते हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियाँ पीनियल ग्रंथि, हाइपोथैलेमस, पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायरॉयड ग्रंथि, थाइमस, अधिवृक्क ग्रंथियाँ, अग्नाशय, मादा में अंडाशय और नर में वृषण हैं। हाइपोथैलेमस मस्तिष्क के निचले केंद्रीय भाग में स्थित होता है। पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क के आधार के मध्य में हाइपोथैलेमस के नीचे स्थित होती है। पीनियल ग्रंथि प्रमस्तिष्क गोलार्ध के बीच स्थित होती है। थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन ट्राईआयोडोथायरोनिन कैल्सिटोनिन उत्पन्न करती है। मानव शरीर में दो अधिवृक्क ग्रंथियाँ होती हैं जो वृक्क के अग्रभाग पर स्थित होती हैं। अग्नाशय बहिस्रावी और अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में कार्य कर सकता है। टेस्टोस्टेरोन नर जनन अंगों के विकास, परिपक्वता और कार्य को नियंत्रित करता है। एस्ट्रोजन मुख्य रूप से मादा जनन अंगों के विकास के लिए जिम्मेदार होता है। एट्रियल नेट्रीयूरेटिक कारक एक हृदय हार्मोन है। एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन लाल रुधिर कोशिकाओं के उत्पादन के लिए जिम्मेदार है। जठर आंत्रीय पथ द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले हार्मोन गैस्ट्रिन, सेक्रेटिन, कोलिसिस्टोकाइनिन और जठर अवरोधी पेप्टाइड हैं।